अगर आपको इन तीनों कार्स पसे कोई भी पसंद नहीं आती तो मैं तो बोलूँगा भाई जाके किसी और कमने की कार लेलो क्योंकि हमारे चैनल का परपस किसी भी कार का इंडॉस करना नहीं है तीनों ही कार बहुत जादा जबरदस्त है तीनों ही कार का अपना अपना स्वाग है पर अब कन्फ्यूजन बहुत जादा बढ़े गया क्योंकि जो लोग बेस मॉडल्स देख रहे थे ना स्पेशिल अगर ब्रेजा के केस में बात करें तो कंज्यूमर्स कुछ हैपी भी है और कुछ अनहापी भी है कुछ लोग कहने कि भाई लॉली पॉप दे दिया है मारूती ने लोगों को देने तो six airbags चाहिए थे और कहीं न गए मैं भी expect कर रहा था कि कुछ six airbag करके चीज आने वाली है four disc brake type कुछ आएगा या फिर digital instrument cluster की तरफ हम आगे बढ़ेंगे पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है आपर और अब बेस मॉडल के अंदर पर advantage जरूर मिला है लोगों को जो लगा ब्रैजगा एलेकसा ही लेते हैं वो लोग 15,000 रुपे देके कुछ और extra चीज़े भी ले सकते हैं जैसे इंपोर्टेनमेंट सिस्टम रियर कैमरा और साथ ही में कुछ आपको accessories की kit मिलती है तो दोस्तों biggest question ये बन रहा है कि अब इन तीनों में से cars कौन से लिनी है actually मैं आपको suggest करूँगा features देखके car मतलो आप मैं आपको ये भी नहीं कहता है कि आप Maruti लो 3XO लो या फिर यही लो आप जो चाहें वो कार लें आप चाहें venue ले ले पर जो आपके questions है इस video में मैं काफियत तक answer करने की कोशिश करूँगा देखो 3XO की वज़े से सब कुछ हुआ है एक तारीफ 3XO की करनी बनती है कि 3XO आने से पहले न टाटा, Naxon और मारूती ब्रेजा या टाटा और मारूती थोड़ी मोनोपली तो कर रहे थे सड़ली कैसे rate गिरा दी टाटा ने आप सोचिए कैसे मारूती अब आपको अर्बानो पैक लगा कर किट्स वगेरा दे रही है पहले तो खाल ये accessory pack 20,000 रुपे का था ब्राजा का जिसके अंदर infotainment system तो included था ही नहीं है और कैमरा तो भूली जाओ पर 3XO की वज़े से क्योंकि जब महिंद्रा ने आपको इतनी सारी चीज़े offer कर दी आपको 4 disc brakes, steering, modes, अच्छा खासा safety, build, सब कुछ momentum बनाया तो तारीफ बनती है भाई 3XO की अब बात कर लेते हैं कि आपको कौन सी लिनी चाहिए इन तीनों में से तो मैं सबसे पहले स्टार्ट करना चाहूंगा Tata, Naxon और 3XO से दोस्तों एक वक्त था जब Tata की यूनीक सेलिंग पॉइंट था USP Naxon के case में वो था अच्छी पावर, सबसे जादा पावर ये लोग offer कर रहे थे turbo engine मिल रहा था और साथ मैं build quality car की चोटा टैंक बोलते है Naxon को और अभी भी खेर इन फैक्ट दोजार चॉविस में Naxon को ही global and cap से 5 star rating मिली है 3XO की यह भी आई नहीं है पर लोगों को believe है कि यह आ जाएगी क्योंकि सारे safety features उन्होंने डाले है 6 airbags भी वो लोग base model से ही दे रहे हैं तो वहाँ पर भी आपको इस चीज़ के बारे में कोई वरी नहीं करना तो यह जो USP थीना Naxon की अब कहीना कहीना महिंद्रा 3XO के आते ही वो USP रही नहीं है अब महिंद्रा 3XO भी आपको powerful engine देती है और साथी में अगर हम बात करें 6 airbags की वो भी देते है build quality काफी जादा अच्छी है तो यह दोनों cars almost similar stage पे आ चुकी है पर जो आप लोगों के reviews और comment चल रहे है अब लोग काफी हद तक 3XO prefer कर रहे है over Tata, Naxon खाले कि मेरी नजरों में Tata, Naxon भी कोई बुरी कार नहीं है काफी time तक इस कार ने rule कर रहा है पर sales reports के accordingly थोड़ी थोड़ी इसकी sales down तो हो रही है पर Naxon CNG आता ही भाई, यह सारा बदला, सारे recovery कर लेगी अब यहाँ पर अगर मैं Breza की बात करू ना तो चाहे वो कितनी accessories दे ले, कुछ भी दे ले एक point पे भाई, हमेशा lag करेगी कि base model में 6 airbags नहीं आते हाला कि Maruti की जो following है वो इतनी अच्छी है, कि मैंने खुद reviews पढ़े है, consumers तो यह भी नहीं कहरें भाई कि तुम build बढ़ाओ, चलो 4 star से ही satisfied है, पर 6 airbags डालने काफी ज़रूरी थे, so long story short, अगर safety की बात करें भाई, तो सबसे ज़ादा safe फिलाल Tata and Exxon मानी जाएगी, क्योंकि global end cap 24 उसके पास आ चुका है 5 star का, second number पे आप 300 को ले लो, क्योंकि इसके base model में भी आपको 6 airbags मिलते हैं, 5 star type build मिल जाती है, काफी मजबूत का रहा है 300 भी, और last में आएगी brezza क्योंकि 4 star global end cap है, पुराना वाला जो है, और इसमें two airbags आपको base model में मिलते हैं, दोस्तों next point पे बात करना चाहूँगा engine की, क्योंकि car का engine ही जो है, वो सबसे ज़्यादा main चीज होती है, क्योंकि feature से ज़्यादा आप रोज मर्रा की जिन्दगी में न, engine को drive करोगे, engine को ही चलाओगे, तो engine खाली बस ऐसे नहीं हम जच कर सकते हैं, क्योंकि इसमें न, काफी पहलू होते है, car के engine की smoothness होती है, car के engine की mileage होती है, car के engine की life होती है, car के engine की power भी होती है, तो अलग-अलग तरीके से देखते हैं, अगर मैं power की बात करूँ दोस्तों, तो सबसे ज़्यादा power आपको base model के Mahindra XV300 में मिलेगी, इस से ज़्यादा power आपको नहीं मिलने वाली, किसी भी compact SUV में, भाई, बहुत power ये लोग offer कर रहे हैं, और अगर हम बात करें, second number पे power के मामले में आजएगी Tata, Naxon, क्योंकि उसकी power भी Braza से ज़्यादा है, third number पे आती है Braza, क्योंकि इसकी power सबसे कम है इसका torque भी सबसे कम है, अगर मैं बात करता हूँ, इन तीनों cars के category में, अब दोस्तों बात करते हैं, mileage factor के साबसे, by reportedly सारे comments, reviews और जितनी भी वो driver to driver depend करता है कि आप किस तरीके से चलाते हैं, पर Braza की case में, जाद अतर लोग notice कर रहे हैं कि अगर वो भगाते ही है कार को, तो भी अच्छी mileage तो ले ही आ रहे है, तो mileage के case में, टॉप पर चली जाती है Braza बाकी, Naxon और 300 को आप equally rate कर सकते हो, असपास दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है हो, चैनल पर फिर हमारे regular viewer हैं, तो comment करके बने सुझाब दीजिए, साथ ही में वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को subscribe कर दीजिए दोस्तों अब हम बात करते हैं, car के refinement की, car के engine sound noise की, और smoothness की या फिर vibration की, तो सबसे smooth आपको मिलेगी brezza, क्योंकि इसका engine आता है 4 cylinder 1.5 liter का, और अगर हम बात करें, उसके बाद Mahindra 300 मुझे smooth लगी चलाने के बाद, internet लोगों ने भी notice कर रहा है, कि vibration first second gear पर ज़रूर आते है 300 में, और जब वो car थोड़ी speed डे लेती है, 50-60-80 तो वो vibration जो है, उनको नहीं feel होती है, उसके बाद third number पर आती है, Tata Naxon, थोड़ी सी vibration लोगों को वापे feel होती है, और ये vibration exactly को ये बुरी चीज भी नहीं है, देखो दोस्तों, अगर आप turbo engine ले रहे हो, specially अगर वो non TGDI है, तो उस case में तो भाई ये होगा कि आपको slightly vibration feel होगी होगी, चाहिए आप महिंदर अथ्रेक्सो चला लीजिए या फिर आप चला लीजिए Tata की Naxon, अगर आपको कोई ऐसी car चाहिए जिसमें बिल्कुल vibration ना है, तो आपको force render की car की तरफ जाना चाहिए दोस्तों, अट लास बात कर लेते हैं, engine की long life और durability की अगर आप कोई ऐसे शक्स हो, जो car को एक बार लेके 10-15 साल, 12 साल चलाने की expectations रखते हो, उमीद रखते हो, तो इस case में ब्रेजा का engine आपका साथ देगा, क्योंकि 1.5 लिटर का N engine है, तो उसके life थोड़ी जादा होती है उसके बाद महिंदरा 300 का काफे अचा feedback है, उसके just नीचे ही Tata Naxon होती है तो टर्बो engine है, तो उनकी life की expectancy कुछ आसपास ही होती है, और अगर मैं last में बात करूँ जो एक maintenance का खर्चा होता है, long run में, 8-10 साल में, किस car पे आपको सबसे कम लगेगा तो वहाँ पर ब्रेजा काना पहले आजाएगा, क्योंकि महरूती की parts सस्ते होते हैं और उसका reason यह है, दोस्तों, दूसरा कि यह N engine है, comparatively Nexon और 3100 में आपको turbo engine मिलता है, 3-cylinder का तो इनकी थोड़ी सी parts की cost और maintenance की cost भी slightly जादा होती है दोस्तों, next point पे बात कर लेते हैं, space factor से कि किस car में आपको सबसे अच्छा space मिलता है तो इस मामले में अगर हम बात करें, top पे में रखना चाहूंगा, Mahindra XUV 3XO को क्योंकि इस car के अंदर 2600 mm का wheelbase आता है जिसकी वज़े से आपको car के अंदर बैटने के बाद जो leg room मिलता है, बहुत अच्छा हो जाता है car की width काफी अच्छी है 3XO की, सबसे चौड़ी car यही है उस वज़े से आपको जो shoulder width मिलती है, तीन लोगों के बैटने के लिए और जो hip room मिलता है car में बैटने के बाद, वो भी आपको सबसे अच्छा Mahindra XUV 3XO में मिलेगा उसके बाद आपको comfort की, अगर मैं बात करूँ space wise, तो आपको brezza में काफी अच्छा मिल जाएगा क्योंकि brezza की height काफी अच्छी है, तो ऐसे लोग जिनको ऐसी car चाहिए कि जो car में बैटने के बाद, आपका head room काफी जादा अच्छा हो specially जैसे हमारे कुछ sick भाई होते हैं, जो टर्बन वगरा वियर करते हैं तो उनके लिए भी ये काफी helpful हो जाते ही, क्योंकि head room काफी एच्छा मिलता है leg room, अगर मैं Tata Nexon और brezza को compare करू, दोनों का देखो similar ही है क्योंकि यहाँ पर 2500 mm का wheelbase आता है, तो यहाँ पर बैठने के बाद आपको almost same feeling आएगी थोड़ा height वाला factor में brezza जीत जाती है, क्योंकि वो ऊची जादा है otherwise जो कार में leg room है या फिर जो shoulder width है, आपको almost equally मिलने वाली है अब दोस्तो next factor पे बात करते है, car के boot space की और ground clearance की तो यहाँ पर सबसे अच्छी ground clearance और boot space आपको Tata Nexon के अंदर मिलता है बाई, काफी अच्छी ground clearance है, स्कार की commendable ground clearance मिलती है उसके बाद Maruti Braza की ground clearance काफी अच्छी है और अगर मैं बात कुरू महिंदरा 3100 की, तो अगर आप top variants लेते हैं जहाँ पर 17 inches का आपको tire profile मिलती है, तो वहाँ पर ground clearance इसकी 200 mm प्लस चली जाती है 201 mm के आसपास, otherwise boot space और ground clearance के ममले में सबसे नीचे आएगी 3100 उसके बाद आएगी Braza and then first पे आएगी Tata Nexon दोस्तो next point पे मैं बात करना चाहूँगा, कार की overall जो maintenance service quality होती है तो अगर customer service की बात करें तो सबसे अच्छा feedback चल रहा है मारुती का मारुती का service center का response time है, कार की service का, वो भी आपको around 4-5 hours के इंदर मिल जाता है service network काफी अच्छा है, parts की cost काफी कम है second पे मैं रखने चाहूँगा Mahindra को, और third पे Tata को तो महिंदरा का customer service है, Tata से 10% ही अच्छा है Tata की customer service के काफी negative reviews और emails भी हमारे channel पे आते हैं so third number पे आएगी सबसे जिसकी अच्छी customer service नहीं है, वो है Tata second पे आएगी Mahindra और first पे आजाएगी Maruti दोस्तों next अब हम बात कर लेते हैं, car के interior की looks की तो अगर हम car के interior जो अंदर बैठने के बाद feeling की बात करें तो सबसे बेकार feeling हो सकता है, आपको brezza में आ जाए not exactly बेकार पर उतने जो एक competitive quality होती है interiors की, उस तरीके की quality आपको नहीं मिल रही है comparatively अब Mahindra ने काफी जादा interiors पे काम कर रहा है अपने आपको improve कर लिया है, तो Tata, Nexon और Mahindra को मैं equally rate करना चाहूँगा, क्योंकि दोनों के interior मुझे अच्छे लगते हैं अगर मैं top variants की बात करूँ, brezza की भी अच्छे हैं उस हिसाब से जो एक flashy interiors होते हैं, जो कार में बैठने के बाद आपको एक good vibe और good feel factor देते हैं, वो कहीं न कहीं थोड़ा सा मारुती ब्राजा के अंदर missing है, दोस्तों next अब हम बात कर लेते हैं कार के looks की की कार देखने में कौन से अच्छे लगती है, तो ये चीज़ थोड़ी सी subjective हो जाती है हाला कि अगर मैं overall internet reviews की बात करूँ, तो 300 की look लोगों को थोड़ी polarizing लगती है ये भी subjective है क्योंकि जितने features इस car में आते हैं, तो कुछ लोग इसके looks को नजर अंदास करके इसको adopt कर रहे हैं लोग खरीद भी रहे हैं, कुछ लोगों को breza के look अच्छे लगती है, कुछ को nexon के अच्छे लगती है इन तीनों ही cars की suspension है काफी अच्छे है, क्योंकि compact SUV है so definitely hatchback से और sedan से आपको slightly एक level उपर का suspension response feel होगा क्योंकि car की profile ही कुछ इस तरीके से बनी होती है पर recent जो में reviews और comments आ रहे हैं फिर email साती है उसमें लोगों ने 3XO के suspension की काफी ज़ादा तारीफ करी है साथी में अगर हम बात करें second number पे है third number पे तो ब्रेजा नेक्सोन को मैं equally रख दूँआ क्योंकि suspension की मामले में इनका equally response है सारी cars अच्छा perform करती है दोस्तों next बात करते हैं कि highway पे जो stability और confidence आपको मिलता है किस car को चलाने में सबसे ज़ादा आता है तो first number पे आती है Mahindra 3100 क्योंकि car का engine powerful है साथी में car काफी stable है definitely car का approach departure angle काफी अच्छा है तो भगाने के time पे आपको काफी अच्छा confidence यहाँ पर मिल जाता है क्योंकि car की build भी heavy है Mahindra 3100 के अंदर उसके बाद Tata, Nexon के अंदर आपको इस चीज़े अच्छी लेगेंगी इन cars में आपको दोस्तो 6th gear भी मिलते है जिसकी वज़े से जो highway का driving pleasure होता है 120 plus पे वो काफी ज़ादा आपको 3100 उसके बाद Nexon में मिलेगा last में मैं रखना चाहूँगा ब्रेजा को अब बात करते हैं कि इस city में किस car को चलाने का सबसे ज़ादा pleasure है अब दोस्तों city में आपको bumper to bumper काफी ज़ादा traffic मिलता है उसकी वज़े से क्या होता है car आपको smooth चाहिए होती है lower rpms पे पर turbo में turbo lags आते हैं तो उस case में brezza आपके लिए car गर चीज है क्योंकि brezza में कोई turbo lag नहीं आता है साथी में इसकी mileage bumper to bumper भी काफी अच्छी है उसके बाद जो second और third पे मैं रखना चाहूँगा xvv3100 और tatan axon को equally रखूँगा मैं state में यानि की शहरों में bumper to bumper दोनों कार्स में minor lack feel हो सकते हैं और साथी में जो mileage इनकी almost equally रहेगी क्योंकि या bumper to bumper काफी चिपकर चलती है आप commit करके बता सकते हैं कि इन तीनों कार्स में highway और शहर में आपको सबसे ज़्यादा mileage कहा मिलती है और चलाने में मज़ा कहा आता है दोस्तो एट लास अब बात कर लेते हैं कि इन तीनों कार्स में सबसे ज़्यादा VFM या फिर value for money कार कौन से निकल कर आती है दोस्तो अगर मैं VFM की बात करूँ value for money की बात करूँ तो यहां पर पैसो की बात हो रही है तो definitely हम उन कार्स की बात कर रहे हैं जो आपको सबसे ज़्यादा mileage दे दे या फिर resale दे दे या फिर आपको काफी अच्छा feel करा है कि आपने पैसा जो है सही जगा लगाया है क्योंकि 10-12 साल तक कोई कार अगर आप चलाते हो तो उसकी periodic services या फिर जो parts की cost है उसमें सब include होता है तो VFM कार निकल कर आती है base model मारूती का brezza in fact अब तो आप 15,000 रुपे दे कर बिना किसी market में जाए like करो लबाग या कोई भी ऐसी famous market जहां पर accessories होती है यह सारा काम अब आपको showroom से होगे मिलता है जिसकी वज़े से आपके insurance भी unsattled नहीं रहेंगे आपको timely कोई भी insurance company परिशार नहीं गरपाएगी timely सारे claims settled होते है तो first पे आजाती है brezza second पे मैं रखना चाहूँगा Mahindra XUV 3XO को क्योंकि base model के हिसाब से यार इस car में आपको 4 disc brake मिलना अच्छी build मिलना, सबसे ज़्यादा power मिलना तो यह मुझे काफी VFM लगती है car, third पे मैं रखना चाहूँगा Tata Naxon को क्योंकि यहां पर देखो जो चीज़े Naxon पहले offer कर रहे थी जो इसकी USB थी अब वो 3XO भी दे रही है तो कही न कहीं last में Tata Naxon का base model set होता है जाके तो दोस्तो आज की वीडियो के लिए इतना ही यह था मेरा best comparison जो भी reviews में देखता रहता हूँ जो भी news हमारे पास आती है उसकी सारी detail information मैंने आप से share करी है कि इन तीनों में से किसका base model आपके लिए सबसे ज़दा value for money रहेगा मैंने यहाँ पर किसी भी car को उपर नहीं रखा है क्योंकि सारी cars अच्छी होती है तीनों cars काफी दमदार है मज़ेदार है और जहाँ पर जो cars stand out करती है मैंने उसके हिसाब से आपको recommend करा है तो आप paper pen लेके notes बनाइए कि आपको कौन से feature चाहिए कौन सी car वो चीज़े आपको दे रही है जो आपको help करती है और उसके accordingly फैसरा ले लिजिए इन तीनों में से आप कौन सी car लेना चाहते है अगर आपको इन तीनों cars में से कोई भी पसंद नहीं आती तो मैं तो बोलूँगा भाई जाके किसी और company की car लेलो क्योंकि हमारे channel का purpose किसी भी car का endorse करना नहीं है बस आपकी help करना है कि आपको best car मिल जाए अपनी needs के accordingly So दोस्तो आज की video के लिए इतना ही मिलते हैं किसी और दिन Thank you so much for watching Bye bye, take care